मुझे छोड़कर गया तुम्हें दो हजार पाईसो तुली सर 26 दिन 2 दो हजार पाईसो चप्विस दिन 6 घंटे 6 घंटे 25 मिनिट और 5 खेज सकिन मैं रोज इसी तरह तुम्हारे सामने अपना दुखडा अपना दुख्रा बाटने के लिए खड़ा हो जाता हूँ माजुरी कहने को चार-चार बेटों का बाप हूँ लेकिन फक्र करने लाएक एक भी नहीं है जोथा भी छोटा है इसलिए ठीट ठाक है लेकिन बढ़ा होकर वो भी अपने भाईयों की तरह खेर तुमसे दो-चार गड़ी बात कर लेता हो तो अनको शान्ती मिलती है God bless you, माज़ी I'm sorry God bless your soul दुली ये लोग अभी तकाई नहीं तुमने इने नीचे आने के लिए नहीं कहा था क्या सर एक बार नहीं तीन बर कहके आऊं कि आपने अपनी पत्नी के नाम से एक नई फैक्ट्री शुकी है और उसके उद्खाटन पर जाना है तुमने उनसे कहा नहीं कि ये फैक्ट्री उनी को संभालनी है सर आपके आने से पहले यही तो कह रहा था तो तो सर वो एक कान से सुनते हैं और दूसरे कान से निकाल देते हैं सर मैं इन्हें छोड़ दीजिए वरना पश्ताएंगे शुबकर मत्पना मुझे अपनी बख्वाच धन्य ये वही चंडाल है जो पिछले पीस परसों से न मुझे जीने दे रहा है और नहीं मरने दे रहा अपने बाप को चंडाल कहता है ये मैं आता कि तरी खाल केचलू एई धन्यू एई धन्यू मुझे बचा ले मुझे अपनी आचल में जगाते धन्यू वरने ये हैवानी मुझे खा जाएगा जो पाप कैसी रही एक्टेंग अब वो तिंदुर नहीं चपसीरी देवी जी रेखा जी और मादुरी जी मेरे साथ काम करने के लिए पागल उठे इतने शर्म की बात है ये मादुरी जी तो तुझे याद है लेकिन अपनी माता मादुरी जी को तु भूल गया जिसके लिए में आज एक नई कंपनी खोलने वाला हूँ मादुरी और उसके नला एक संस देख अगर तेरे पास वक्त है और अपनी मा के लिए जरा सी भी श्रदा है तो तेरा ये बाप नीचे नाश्टे के डेबल पर तेरा इंधार कर रहा है आजा तेरे बाप तेरा अभारी होगा आजा रे मादुरी रहा है हाई डाड आएम मेड गोचो तुम जैसे नमूनों को पेडा किया काम ओन डाड अरे डाड के बच्चे क्या मैं तुम से सीथे मुह दो बाते करसकता हूँ यस राद बोलिए क्या करते हो आजीव, मैंने तुम लोगों की मा के नाम से एक नई फैक्टरी खोली है All the best, Dad, all the best अरे वो फैक्टरी तुम लोगों के नाम है और मैं चाता हूँ कि तुम लोग इसके उस भाटन पर आओ Come on, Dad, ये फैक्टरी फैक्टरी के चकर आपे समाली है But still, if you want me, मेरे लिएक एक्टरी का कमरा रखाओ दीजेगा फैक्टरी में साफजादे मैं फैक्टरी खोलने जारा हूँ कोई अखाड़ा नहीं अखाड़ा नहीं, Dad, जिम कहिए तू सीधी तरह तयार होकर नीचे आता है, नहीं Dad, you have an एक्टरी के टाइम है आवाज की दिनिया के दोस्तों, आज आप लोगों के सामने, अपने आपको, यानि की, उभूर तो ये गायक, रिशी कुमार को पेश कर रहा हूँ हाटो हाजरात, घजल शुरू करने से पहले, आदाब, आएए हाटो हाजरात, कबले पर आज मेरा साथ दे रहे हैं, कैलाश खासा, कैलाश को? दोस्तो, घजल शुरू करने से पहले, एक किस्सा याद आ गया मुझे अरे किसे से पहले अपने बाप की फर्याद सुन ले ए गाया गवया बिलकुल सुनूगा बाबुजी और ही काव्या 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 मिलाया है आदाब हाँ तो दोस्तों आपकी खिब्लत में पेश है मुने आई नजग सेला तुमें आएगी में इतना जोर से नाची आज एक नई फैक नीखोली है के गूंगरू तूँद गर्वे нес मादधरी और उसके संस के गूंगरू तूद गर्वी तो पह आना है के गूंगरू तूद गर्ति तूद तु टयार हो कि मीठी आ या ते वहे आई में ऑर गया मैं कहां फ़ग गया ने इतना वोट से नाची आए अरे गुंगरूई तोड़ना रहेगा ये तो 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 तीन की आए अधरंगी जी माले कितने बच्चे हैं तेरे माले कुमारी तो शादी नहीं हो यवी तक तो कियो तुम, जी, खाते खाते ब्रूख तो नहीं मर जाती न, पापा, आप दिनाना से के जा रहे, खाये न, मैं आपता साथ दूगा, आला होकर मेरा साथ देगा न, बिटा, दूगा पापा, प्रॉमिस, प्रॉमिस, बंगला, अच्छा है, वोने बुदी चाना है चान, लई चान, तू करी-करी क्या करी है, किचन देख जाकर, किचन खुट है माजी, अरे घर है तो किचन तो होगा ही न, ढूंद, हाँ, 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 माली, कौन देख आया वाँस, ओ माली, यहां से परपर कर क्या देख रहा है, कबरदार जो मुचे पूछे बगार कुछ किया तो मेरे बंगीचे में, आपका बंगीचा, आप है कौन, इस बंगली की नहीं लेंड में दी, और आज से तुम्हारी माल कीम, मालेक, मालेक, माले वहां तो मौपेड हो, आपको छोड़ो मेरा हाद, एक मान दो सेकंद से लग में, वहां से रहा है, कापिश मेरी में, यह लोग स्ज़वार कौन, माजी यह लोग चौर लोग है, काई मोटा कििचिन मादी गुज़गे चा बनाता था और यह धिंगा आम लेक खाता था, दे माली का माली। माली के है ? कपरेरे को वा गर तुमीद है ! पॉप ! कौन है इस रोग ? पता नीपेटा मुझे बत ! अनके EQ ! मेरे कमी कहारगा ! माली कही के रोग ! पता नीपेटा मुझे बत ! जदे के पार निगाला नंगो एफ मैंने खामोश प्रेल अच्छनाट यह सब क्या हम धाँ बाए यह और जबरुदाटी मेरा घर में कुझज़री है है अड़ी दो शामोश पुझज़ने तरह घर अगी इख तरीना और यहां पर यह माली का बच्चा अपने पूरा खांदा लेकर जवा के बैता हुआ है जरीमा इसे समझाओ कि यह बंगला हमारा है पुलिस को बुलाई पानूर को दूसे मतलाओ तुझे गलत समी हुई वो तो होती रहती है यह बंगला के लाशना जी का ही है पतरी के समझता है यह माली बुद्धा मेरा तो दूसे थूपटी को शल लिया चल चल लिया तू बता गरी ना इससां से क्या गल्ती नहीं हो सकती अगर गल्ती से आम इसके बंगले में चलेगे तो कौन सा पाथ तूपड़ा है हमारी बुद्धा के जर पर बंगला खाली के आइसकर ही हो सकता है दुनिया में और किसी के बंगला नहीं है मेरा क्या बंगला नहीं हो सकता है है यह है यह हो तुमारा बंगला कितना प्यारा है हम लोग अपने अपने कमरे देख लेते हैं तुमारे बेटिया अच्छा तु दो ती दिना के रहे ले फिर पता चलेगा बहेंग करें हमारी बेटिया वाउ लेती हमायाई यफरी प्ले लेती तुमारी इूण वाघुव तुमारी प्ले वाउ बvyस फ्लेख लेख ले अमारी पुद्धी, इन लोगों को तुम जाती हो, नाय हो, आंथी, आपने हमें पहचाना नहीं, नहीं, अमारी मा कुंती आपके बच्पन कसाहली थी, यादे आंथी, मक्खनपुर का वो मकाद, कुंती, हाद याद आया, तुम चारो, कुंती पुत्रो हो, तीन पुत्र, एक पुत् साँ है ये लोग सिधा तीरुपती से आरहे हैं, तीरुपती तो हम हर मेंने जाते हैं, पाल देने, नहीं, बाल मागने, वच्पन से हमारा यही हाल है, कहां कहां जाकर मननते नहीं माँगी, मगर आज तक, इस सरजमीन पर, एक भी बाल नहीं होगा, पंजर जमीन पर, दिना आज पहली बार किसी ने हमारी भावनाव को समझा है आँटी, you are great हम आपका पूरा ख्याल रखेंगे आप जो भी कहेंगी, हम वही करेंगे तो पहले हमारा बहार से सामान अन्दर में किया मादी, मीजरा रस्वाई बगुनिये तो एक उत्री, अच्छान आयो, एक उत्री पुत्री, मेरे कुजरा रस्वाई दिखाती क्या दिखाती हूं मोटी, आओ आगो बायो कोमल, कभी ता कांचन, तुम तिनों से मेरी एक विंती है इस बार आड़ोस परोस के लोगों को टंग मत करना तुम्हारी बज़र से ये पाचवी बार मैंने नहीं जागा में मकर खरीदा है ओके, माम येस, मामी हाँ, मा जब तक अपना सामाय ना है, हमने अपने कमरे देख ली? हाँ आप रोगों की कमरे उपर हैं हमने पहले से ही सब कुछ साफ कर दिया है चलाओ चलाओ सबल, सबल, सबल कब सुदरेगी हमार ये तिनों लड़किया? आप भी क्या सोचते होंगे? मैं हर बार आपकी तस्वीर के सामने अपना दुख पाट में बैठ चाती हूँ मगर मैं करो भी तो क्या? किससे कहूं? आप तो इन बच्चों के लिए सभी कुछ चोड़ गये हैं रुप्या, पैसा, नौकर, चाकर मगर ही बेठिया बड़ी होने के बाद सुख देना तो दूर की बाद है मेरा कहना तक नहीं मागती इनके लक्षन देकर कौन इनसे शरी करेगा? महलने आज क्या-क्या देखना बादी है महलना थो शहर में होता है ये तो जंगल है अरे जन्गल में कम सी कम ओपते तो पहते हैं वैसे तू ने क्या-क्या देखा? जे सब देखा ये तो हग ता सिर्फ माटष जी का, जिसने हमें पैदा किया और भाबुजी का जिसने हमें पाला अबे दिल की आवाज भी सुनो कपड़े पहने या उतारने पर मज जाओ दिल की आवाज? हाँ, जो सुबह लड़किया आई थी वो आई नहीं थी, बेजी गई थी किसमत ने, वो भी अचानक मुझे देरी महबद, कहां आकर मिली? महबद? हाँ, आखी बन करके महसूस करो और बताओ, कौन थी वती? हमारे महबद की मंजिले हैं खुँच चल कर आएं और बातरों के तरवाजे पर आकर खड़ी हो गई मगर राजी भाया मेरे महबद की मंजिल कौन से थी? वो शायर है, तो उसकी तरण्नू और मेरे लिए? तुरंग मंच का राजा और वो रानी और तुर्ण लिए? मेरा शहजादा चाल टांगों पर चले तुरीज का सब से तीज खोड़ाने मेरे बालो वाले बल्मा अपनी चंदा को कब देगा खबर या? हाई क्या हुआ? मत पूछो अब ये करारी सही नहीं जाती मेरे चांद वाले भायो, सुनो मैं कुंती पुत्री कुकू ये प्रन लेती हूँ क्या अगर मुझे मेरे बालो वाले बल्मा ना मिले तो मैं प्रेट याद दूगी नहीं नहीं बहना ठीरज रखो ठीरज रखो बहना हम खुद केलाशनाजी के पास जाकर उनके बेटे राजीव का हाथ मांग लेंगे लेकिन पहले हमारे हाथ तो पीले हो जाने दो अगर बात की तुने हाथ लड़कियों के पीले होते हैं don't worry sister हम चारों की शादी एक ही साथ होगी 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 तो वन तो हाई थेलो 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 जानो बोलो ना हाई अलिजन कविता समय क्या हो रहा हुआ अरे हो देखो पुतिन यहा है I love you देखो में वो डंबल वाला है ना उसे के बर्वे में कह रहे थी हाई यह तो बड़ा हैंसम है और कल्चन हाँ वो जो शीदेवी की पुतिन लिया खारा है ना वो भी पेरे जैसे तुर्मो का दिवाना है हाई बिलकुल हीरो लगता है और वो जो पीदी वाला गुड़ा वो मेरा जोरिदा लगता है हाँ कविता तो भाई और बहनों अर्स किया है कि देख रहा हो कब से बैठा ख्वाब चा रहा है मस्ती का शबाब सुभान अल्ला शुक्रिया लगता है आज कल पेर पौदों ही शेरे शारी कने लग गए है पेर पौदे? मैं? आप? मुझे कविता कहते है आपकी तारीफ? जी मुझे रिशी कुमार कहते है घजल सिंगर आपसे दुबारा मिलकर पेहत खुशी हुई दुबारा? हम पहले कहां मिले थे? कली तो मिले थे जब आप सिर्फ वो पेंग कर आए थे ओ नो उस दिन मैं तावल बांग कर अकेले में दल पेल रहा था इसमें सुहरी की क्या बात है खुबसूरत कसरती बजन को हमेशा धाक कर नहीं रखना चाहिए आप वरकाउट कितने गंटे करते हूं? जी बस सोते वक्ती नहीं करता वरकाउट फिर तो आज की और हमारी खुब पटेगी खुब पटेगी चाहता तुम मैं भी हूं कि तच्छे पटाऊं लेकिन तेरा वो भाई अंदरनों के रास्ते में पत्थर बनके खड़ा है भाई से क्यों ड़ते हो? मर्द हो? तो दिन दहारे घोडे पर बठाकर उडाले जाओ सच पसंती वीरू पसंती वीरू आप और यहां मैं एक्टिक में इतना खो गए थी कि I am sorry और सारी कहने की क्या ज़रूर थी क्या शॉट दिया है आपने तेंक यू लेकिन मैंने आपको पहले कहीं देखा है कल ही तो मिले थे आपके घर पर हाँ लेकिन आपकी वो तो बहने कहा है वो आम यहां है गंदी भाया गंदी भाया यह है कविता जी मेरी तरह गजल सिंगर है आदा यह है कोमल इन्हें वर्काउट करने के बहुत शॉक है और यह है मेरी तरह एक्टिंगे शॉकीन वाँ यह जोगिंग पार्क है मैं यहां आदमी को भागते हो नहां चाहिए अगर इंच्पाजी भी करनी है तो भागते हों करो लेक्ट कर्या थे हाम तो आप लोगों कंपनी देने है हाम दे रहे ने कंपनी चुप चाप यहां खड़े रो और सास लेते रो अची साथ तो अब चलते हैं चलते हैं नहीं नहीं ब्रदर ये तो बहुत गड़ड़ हो गई लगता है कोशलिया पुत्रिया इन तीनों के चंगुल में आ चुकी है ब्रदर कुछ करो डॉंट बरी मैं कुंती पुत्र महिंद्र आज के दिन ये प्रण लेता हूँ कि जब तक मैं इन तीन मासूम लड़कियों को इन तीन लफंगों के चंगल से छुड़ा कर हम तीनों के दिल में कैदना करूँ चैन से नहीं बैठूँगा तिलावर भाई यही है वो तीन तलंगे अपनको तो सर्फ वोई नजर आ रहा है इसरह कहा है यही हुआ यही हुआ देखता हूँ लेकिन गया का राजीव जी वो टॉलेट गय हूँ है आरे वहां कही बंटू का फोर तो नहीं कर रहा है हाँ हो सकता है मैं इसरह दो तुझा वन तुगाफोर हाँ हाँ यहाँ हाँ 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 रहाँ हाँ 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 तेज शयार नहार तौत अज घर शाय जु कर दो कि अ लुट बागर यट कार थो से लुट वो बागर जुट बागर फट लगए, वगगख अपगवागर, वगगजजग वगर रख। पा वगजम बागर यदी वगगद नार प्टाव झाप अपग। फुर्सकर चुप जब है रफ्न नहीं कि बन्यकर अपन्यः ठाउंगार टेट सेहरा यूड है और मस आपिए रच्पी ट्केश। बहुर्म काि बन्यइक सेtit кстати आदाब केल आशनाथ सुबा सुबा चेहरे पर सुरियास्त क्या वाथ है वही बेटों का कम अरे हाँ एकवाल मिया सोच रहाँ कि इतना बड़ा कारोबार है लेकिन इसे संभालने वाला कोई नहीं है तीन तीन जवान बेटे हैं दुनिया की हर चीज में दिल्चस्पी है सिवाए हमारे इस कारोबार के लगता है कि शायद मैंने अपनी जिम्मेदारी निभाने में कहीं कोई गरबड तो नहीं कर दी आपके उसी दुख का तोड़ भी मिल गया है क्या देखे ये लीजे हुजूर अब जिम्मेदारी की तालिम देना इनका जिम्मा है ये कौन है ये डॉक्टर टोपी वाला है डॉक्टर टोपी वाला टोपी वाला डॉक्टर टोपी वाला डॉक्टर टोपी वाला इस्क्यूज मी डॉक्टर टोपी वाला आज़े एक्स्यूज मी डॉक्टर टोपी वाला अंदर है समझता हेलो आप भी डॉक्टर टोपी वाला से मिलने आए है क्या जीए भई तुने मेरे बाप का कतल किया है नहीं पर इसी ने मेरे निर्दोष बाप का कतल किया है जाओ, जाओ, जाओ जाओ, जाओ घबराओ मत इस से रेवेंच कॉमप्लेक्स है आपके खरीफ? डॉक्टर टोपी वाला बस मेटे बस अब जाओ जो आगिया पिता जी, प्रेणाम पिता शृरी, पिता जी, पिता जी, अरे, ये मेरा पेशेंट है, इसके पिता कॉन है ये से मालू, इसी शौक में तो बिचारा पागल हो गया है, मैंने अब इसे ठीक कर दिया है, इसी लिए तो हो हरे को पिता सोचता है, डॉक्टर साहब आ तो आपको नहीं पहचानते हैं? पहचानते तो हैं, लेकिन मेरा कहना नहीं मानते हैं ओ, सिरॉस्स अफट ब्रीन जी? नहीं कुभात नहीं, आप लिया ही होने, ठीक कर देते हैं प्राब्लम क्या है कि वह यहां नहीं आएंगे आपको उन लोगों को देखने के लिए मेरे साथ मेरे खाट चलना पड़ेगा फीस डबल होगी माजी, को है माजी? किससे बात करता था माजी? किसी से नहीं लब, जड़ा दिखाओ तो अपने हाथ की लकीरे अपने हाथ की लकीरे पढ़ लो तुमारी और हमारी तक्DR अब एक है जब बखाबर के लिए हमने आपका हाथ थाम लिया है तूने कीरेने की बाते हैं रहने दो रहने दो, यह सब कहने लिए बाते नहीं जिंदखी बन के लिए हाथ थाम लिया ये महबबत का नया नया वुखार है सहत मन्द आदमी हूँ वुखार वुखार नहीं होता ये जजबाद जिन्दगी बर काइम रहेगा चाहो तो कभी भी आजमा कर देख लो कभी क्या अभी आजमा लेते हैं आजमा लो अच्छा तो पूरे एक घंटे के लिए मेरा हाथ पकर के दिखाओ बैस एक घंटे के लिए मामूली बात है कुछ भी हो जाए छोड़ना मत एक घंटे के लिए ये हाथ मैं बिल्कुल नहीं छोड़ूँगा हमारी महाबब का एम्तिहाने कोई मामूली बात नहीं लो कुमल चाहे कुछ भी होजा मैं तुम्हारा हाथ बिलकुल ले चूँँगा हाँ देखते है देखते है अरे समय को लो क्यों भे लंगूर कैरी खाने की तमीज नहीं और आम खाने को चला है क्या मतलब मतलब ये के ये आम हम खाएंगे तक तुम्हारी उमर तो आइस्क्रीम खाने की है थोड़ाद ये ले पैसे और जाकर आइस्क्रीम खावचे जा अब बाप बाप कते जब आप मुझे बाप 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 कते तो बाप की एक नसेद भी सुन लिजे हैं दूर पीने के उमर में आम की उसने के खाब नहीं देखते बिटा सब्जे आइंडर सिजब भी आपको किसी को आख मारनी हो तो आख सिर्फ मुझे मारना समझी तुझे पक्का बर्षा है इस बात कासर पड़ेगा उन तिनों पर यकीनन होगा तू लेती रहे मैं तीनों को बलाती हूँ अच्छा जा तुली यह दवाईया ले हो जी अभी लाया अभी लाया अंकल हमारे घर में कुछ बीमार है क्या हाँ तुपारे पिता जी क्यों आटको इस नॉट इस सीरियस लेकिन अंकल कल शामता तो बबुजी ठीक थे रात को निमोनिया हो गया खिचरी यह खिचरी डॉक्टर ने सर्फ खिचरी खाने के लिए का है खिचरी में क्या है ममी बना लेना मुझे हाल्थ कलब जाना है मेरा आज मॉनिंग शूर देखने का मूर है मुझे तो टी सीरिस के चमन को माने बुलाया देखा अभी मैं खूदी बढ़ते बढ़ते खि इसे नहीं होगा? रंदीर, राजीव, रिशी, चलो, कहे दो अपने फादर से के तुम ये काम कर सकते हैं उनके लिए? पाप, सिर्फ एक ये दिन की बात है न? अरे सिर्फ एक ये दिन की बात है बेटा, कल तक तो मैं ठीक हो जाओंगा अरे क्या कर रहा हो, खड़ा तो हुआ नहीं जाता तुमसे, कहां से ठीक हो जाओंगा? अंकल, इस बात की क्या गारंटी की ये अकल तक ठीक हो जाओंगा? अरे बात से गारंटी मांगता है अरे इकबाल मिया तो आप ये अकल तक ठीक हो जाओंगे न? ठीक है अंकल बाबुजी आज हम अपका काम कर देते हैं लेकिन हम कल से नहीं करेंगे एकबाल मिया जी ज़रा समझा दो इनको काम अब एक मिनिट में समझा देता हूँ आज बच्चो ये लो फाइल अरे जमीन पर किरा दी इस फाइल में उस कमपनी का नाम और एड्रेस है तुम तीनों जाकर डील फाइनल कर लो मँखर पाप अब कल तक ठीक हो जाएंगे ना अजली करता हूं मैं इसे तो अच्छा होता तो महरे पैदा होते हमर क्या होता अब जाओ आध मों सुनो एक खिच्रिविच्रि मैंनी पकाने वाली तुम दोने बैटके यां खिचडी पकाओ, मैं जाके दर्वाजा खुलती हूँ हाई हाई एंड बाई, हम बिजी हैं, हमें बहुत काम करना है सुनिये, हम आपका काम कर देते हैं तुम लोग करोगे? हाँ भस गई ब्रदर, भस गई हाँ चलो, अब कंकर बिना हूँ हुआ नहीं अभी तक कुंती पुत्रो, तीन पुत्र, एक पुत्री चल्दे करोना, भस अभी हो जाता है हाँ खी गरम हो गया और अभी तक तुम लोग ने चावल नहीं बिने पुछ चल रहा है, कुछ ऐसा ही लग रहा है हाँ हाँ कुछ फटी हाँ हाँ मुझसे गर्स दे हो गई जो मैंने तुम्हे कुछ करने के लिए कह था मॊम, हम लोग खीचरी पता देते हैं मुझे नहीं खानी है खीचरी, तुम लोग जा रहाँ से अब तुम्हारे तबीत ठीक है ना बिल्कुल क्या, अगर तुम लोगा भी नहीं गे, तो मैं फिर से भी मुर हो जागी, क्या लाइज? येेेेेेेेेेे, जिस्टे मैं शर्मिंदा हूँ, कोशलिय, मैं एक नहीं तरकीप सोचती हूँ मेरी मा, तु कुछ बात सोचा कर तंदिर भाईया, वो खना नम का अदमी हमें यहीं मिलेगा ना? जैसे मैंने बताया था, वैसे ही करना, हमें डैट को साट लाग का एक करोड़ बना करना है, समझे? डाउंट वारी ब्रदर चलो भाईया, जल्दी चलते है चलाओ प्रद्री में अच्छा कोड़ में तु के श्री बात बाप जी तु का अप लोग आ रहे हैं, प्रीज आवरी आए लेग लेगे, बोलिए, क्या लेगे आप लोग? सिर्फ आपके 10 मिनिट जी आप 60 लाख रुपए का लोहा खरी देंगे कितना मुनाफ़ा हो जाएगा उसमें जादर से जादर 10 लाख और हम चाहते कि आप 60 लाख रुपए लगा कर एक करोर रुपय कमा है वो कैसे फिल्म मना कर देखिये गना साब क्या प्रपोसर लेकर आए हम ती माई हीरो यह पाइट कमपोजर यह म्यूजिक डिरेक्टर और फिल्म का नाम पता क्या होगा गोले ही जो शोले की छुट्टे कर देखिये मैं सारी जिंदगी लोहे में धील करते आया हूँ और लोहे में ही करते रहूंगा जोई बात नहीं फिल्म का नाम भी लोह रग देते हैं जी उसमें मैं एहसी फाइट कमपोस करूँगा कि विल्लन की वा वा विल्लन क्या चैरा नहीं यहां भी सकते ही अजिए बिल्कुल विल्लन की तरा सूचिए आप विल्लन नहों हिरोई News को लेकर होटल में आती है और ये हिरो हहली कम्धर से आता है कच, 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 कच वहा हिरोई News को व्लन कैद कर लेता है और हिरो इंसे कहता है नाचो और हिरो इन नाचती है के पग घुम्ड़ बांध मेरा नाची थी और हिरो सारी जिनीरे तोड़ के लिए और गया पकल लिता है प्लीड मेरे पर रहन की दिये वाँ क्या टालोग बोला है बिलकुल ऐसी फिल्म बोला क्योंकि इसके बात मैं आपकी थुनाई करें माट डिशाओ इनन वे ऐसे नहीं एक प्लाइट तोड़ है एक सो एक डिगरी तुम्हें तो वाक़ी बुखा रहे मुझे तो हाट रटाइक आजाना चीए था इकबाल मिया कमाल का इडिया दिया है आरे मैंने अपने कबूतों को पैदा किया है नस नस से वागी भून की साच लाग का नुकसान किया उसके कोई बात नहीं लेकिन उस कंपनी के मालिकों को अस्पताल में भीजवाए अरे आइस्ता दीरे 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 इतनी तकलिफ मत दो अपने आपको ये तीसरी बार तुमको खासे का दोरा पड़ा है सर पाँचवी बार बुलूगा पठा पैलाशनात मैं बहुत शर्मिंदा हूँ के मेरी ये स्किम भी फलाप हो गई खेर कोई बात नहीं मैं कोई और तर्कीब ढून निकालता हूँ गुट्टी वोई बीबी जी नास्टा फटा फट गुट्टी पहले मुझे भीगे बदाम लाकर दो मीराथ को बदाम भीगाई नहीं क्यों? गुट्टी मॉम ने तुम लोगों पर बॉम डालना सीख लिया है क्या कह रही हो ममी? मा पिना नास्टे के कैसे जीएंगे हम? नास्टा चाहिए तो पहले ढंग से भारतिय नारी बन कर दिखाओ वो यू मीन साडी चोली? पूजा पाट की बोली? शादी बया की डोली? एक्साटली नौ चैंस मॉम तो फिर रहो भूके? मैं चली? मॉम ममी मॉ बेबी लोग आज तुम्ही लोग नास्टा क्यों ने बना लेती है? मुझे कोई खास भूक नही है मुझे भी भूक तो मुझे बहुत लगी है मगर नाश्टे में मैं आज तींचा गजल खालूंगी आगबाए अलो अलो रंधीर भाई आप केले फोन है अलो रंधीर नहीं हू यह हूँ है, हूँ हूँ तुमआरे पास कुछ भानी केली है घाना घाना नहीं तो क्यों किचन में भी ताला लगा दिया होगा ने विखिन तुम्हें कैसे बता क्योंकि हमारे पॉप ने भी हमारे साथ यही हरकत किये हम तिनो तो पानी पीकर सो रहे हैं तुम तिनो भी पानी पीकर सो जाू गूड़नाइट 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 कॉब्रा प्लाक कोब्रा प्लाक कोब्रा तुम्हार क्या करूं मुझसे क्या चाहते हो तीस हजार कौन से तीस हजार जो तुम्हारे बेटों ने मुझसे उधार लिये थे कोई बेटा नहीं है तुमने क्यों दी उन नालायकों को मैं सब नालायक बेटों को रुपया उधार देता हूँ और उनके लायक बापों से वसूल करता हूँ मैं तो नालायक बाप हूँ कोब्रा जी बड़ा अच्छा बिजनस है मुझे अपनी तारीफ नहीं सुननी रुपया चाहिए और ना भेजावा दूगा लाता हूँ लाता हूँ लाता हूँ लाता हूँ कर दो जाता हूँ लाता हूँ दोन रुपया ले कराओ तब तक यह दुनों दफत तक कर देंगें गरंगे अग्यों असभा पास सीदर लारा हूँ अय इक अजिति नगे आगे हुआँ मैरे को गृंडी ने आता हूँ हुआई आख आख वो नाख आख मैं दस किन्ने वाला हूँ चलती है यह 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 लो पुरती सदार है अगर कम हुए तो कल फिर आऊंगा एक मिनट यह लो एक लाख के चेक पर साइन कर दो पचाश सदार कबर में रखा है और बेटों को तुमें गोली मार दूगा काम हो गया? हो गया जल्दी सदबाले हम पुरी पुरी मारूगाल पी हो गया बाप निकल, माल निकल यह लो पची सदार तुमारे माले की है तो साइबान एक गदल पेश कर रहा हूँ जरा तब अजयो चाहूँगा चांदी जैसा रंग है तेरा सोने जैसे बाल अरे एक तूही कितना बेशुरा गाता है है ना इस बेशुरे को मैं रिशी तुम गा सकते हैं इस इच्छा रिशी आज तू दिखा दे अपने कमाल कर दे धमाले रे छुट्टी कर दे उसकी आज तो रस्मी दुनिया भी है मौकर भी है और दस्तूर भी ओहो भीया कहो पसार आप मुझे अबे गाना काई है ना लीज लीज ठीक है वाकी सब कंगाल हर एक तूही धनवान लीज शुक्रिया शुक्रिया मेरे भाई क्या गाना गया शुक्रिया वा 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 मैं तुझे किस कुशी में भाई कैलाशनात एक अरसे के बाद हमारी जिंदगी में खुशी का मौका आया है आखर तुम भी वो गलती करी बैठे जो आज से पच्चीस साल पहले मैंने की थी अकबाल मिया लट गे वो दिन जब अउलाद माबाब को निहाल कर दिया करती थी अरे मेरे अलाद के तौर तरीके देखकर भी तुमने कोई नसीयत हासिल नहीं की अपने बारे में तो क्या सकता हूँ उनके बारे में नहीं हाँ फिर भी मेरी तरफ से उन्हे कहना जरूर मुझे यकीन है वो जरूर आएंगे आए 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 नमस्त्री अन्मस्त्री आए आए प्श्ट प्श्ट आए आए ringe Reşit! Heeeam! Let him! Heeeam! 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 Haaaa! Ate Celerin, gel! Hi! रुख जाओ कोई अपनी जगे से नहीं हिलेगा जबसे जबसे या अपनी बेटियों के साथ परोस में आई है जिन्दगी का रंग बदल गया है जिन्दगी कहा कहा से गुजर रही है जेल हमारे पूरवजी चे देखें के तू क्या सोचेंगे खुश होंगे क्यूंकि तुम, तुमारे पूरवज, तुमारे संतर के यह जगा कोई नहीं नहीं है यह से करम करोगे वह सही भरोगे अची आउटी आपते इसए पूरी कुम्ली दाँटे बीच में मत बोल साले है, वेजिटेरेन भैस हो रही है अरे शुकर कर हम जेल में हैं भागो तो तुम्हारा की ममालत है यो आदम खोर हो क्या आदमी खाते हो अरे सुना ता छे भाईते तीन को तो ये खुद खा गए हाहा सब इस और अरफ का दूश है दिल करता है इसका घर खिरित का फिर किरवा दूँ और वहार तमीज की तालिम का मदर सा खुलवा दूँ कुछ का घर क्यों ने किराता है तुम इस शाय में रहने की लाइक नहीं हो जंगल में जा जंगल में क्यों बच्चों बहुत है आवाज लियानी चीए पिन खात की हो लाज इंस्पेक्टर साब इंस्पेक्टर साब क्या है आरे उनको मत खुला भाग जाएंगे मेरे भाई को कुछ नहीं बोलना आप लोगों में भी भाई भाई होता है क्या जोड़ा जरा सास तो ले ले कैसे सास लूँ इनके तीन आवारा बैटों ने मेरा जीना हाम कर दिया मेरे बैटियों को मसा रहा है डोरे डाल रहा है तुम्हारी बैटियां खुदी भुदखती रहती है क्या आज तुम तिनों है अपने मा को जिल तर पहुचा दिया सारी शारी में मेरी बेज़वती कर दी और वो भी किसके लिए उन तीन लुचलावां को करें मैमी, प्लीज, उनके लिए ऐसे शब्द अच्छा, मैमी, प्लीज उनके लिए शरीफ बाप के शरीफ बैटे है न, उलौ अब मैं भी देखती हूँ वो तीनों तुम लोग उसे कैसे मिलते हैं और अगर तुम तीनों ने उनसे मिलने की कोशिश की न हाथ पैर नहीं दोलवा दी तो मैं भी तुमारी मा नहीं राजी अब क्या करे यार क्या करे भाईया कोल डालो फातक तोर तो ताले तपना तो दर्वाते हिला डालो पंगला मापत है मापत है तुजी भी मापत है वरकारच दोला मापत है मापत है मापत है अक्रमार्ट चड़ती उपर जा चड़ती उपर पहँच पले आई यार संबाढ़ के आई एपाभर राजी पाया मारू पाया मारू जलो राजी पाया समा अब खाया आरे पोला जफ जाम कर से मारू पाया कि कि दो दूटथ लाथ है धुट JIMप कि दोी हैं रचज हैं, मोण भजू грाव करते धुट चू लाड़ कि दूच कि दूच कि दूच कि हम करste early कि दूजैंच कि हम भर कहीं बेगा का दूच दो खुड़। ज़रो, जो अबेंट, ज़रो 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 कि अबेंट पंबेंट सब दीगे तीडे तीडे अबेंट — यह कॉम यह लेकाmड यह नही यह कवीटा का है यह कवीटा का भगल यह अच्या, आब लोख भगला लाकन जनका है SH SH काहेत को कोंसा है मै यह गुषिए दूह गुष्ण किया? ये क्या बेहुत की है? अर्ड़ी जार दूह गई रुष्ण कि तुमने? हाँ यही तो एही पुचिदे लिए तो मैं आया हूँ तुमारे तीनों लुचचे बेटे मेरे घर में गुष्टे की हिम्मत कैसे किया बापू जी ओके चुटी राजी तुम्हारे बेटे नहीं कर रहा हूं मैं इनकी तरफदारी नहीं कर रहा हूं मैं सर्फ यह क्या रहा हूं कोशल लदिविर की ताली एक आठे नहीं बजती है कि आठे रहा हूं कि रहा हूं अनकी यहाँ जाय को तर युन जाता हूं मेरे बेते गुंडे है और अजाता हूं की उचका हूं मेरी जावान को लगान दो कोशे लिए देदी मैं भी गदा हूं कि बाते चुनता रहो आज तो मैं इस बात का फैदल कर दो आज गया है यह दून्म जुपके हो गए मुझे तो लगता है इनकी सांसे पूल गई है शायद थक्का होंगे थोड़ी दर में ये दिना फिर शुरू हो जाएंगे अब तो एकी जरा रहे गया हम लग बात कर शादी कर लेते हैं खाना खाने के लिए जेब में पैसे नहीं है और तुम शादी की बात कर रहे हैं चलो भाईया बाबुजी से चल कर माफिय मंग लेते हैं और आंटी से भी यहीं चीक रहागा आपके हसीन रुक पे आज नया नूर है मेरा दिल मचल गया तो मेरा क्या कसूर है अभी ना जाओ छोड़कर के दिल अभी भरा नहीं अभी तो आई हो अभी अभी तो तीरी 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 अभी जड़ा है महिंची देले आपके अज़ुची! अपके हमें! बया, बबबदी, आँ़े दोड़ेजी आपके रिसे इसरी में पारें! हाँ! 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 ट» पाईया पाईया! पाईया? वाईया? कैसे लाईया कि झारे ए् 93प cash? अरे लाद नहीं रहे तो है ब्रदर पिट रहे तो है अरे मारा तो खौब में लेकिन हकीकत में बाड़ी तुकरे रहे है तो अपने में भी है उमारे दिल को धड़कनी की इजाज़त नहीं है प्रदर हमें कुछ करना पड़ेगा आई सान आई बड़ी आज आप जनाब आज आप तीनों घर पर ही है नहीं पॉप हमें आपसे कुछ कहना है लो टाइम मुझे तयारो कर बाद जाना है वैसे आप जाका रहे हैं मैंने कभी तुमसे पूछा है पूछा ही है तो मैं डिनर पर जा रहा हूँ केंडल लाइट जना मुझे भूछ दिनों बाद पता चला कि मा की कमी ऑओलात को निकम्मा बना देती है अगर तुम लोग न आलायक हो इसमें कसूर तुम्हारा ने मेरा है मैने तुम बहुत दिनों दुक मा के प्यार से मरूम रखा लेकिन अब नहीं अब तुमे इप मां का प्यार मिलेगा बह मेरे बच्चो तुम्हारी मा नहीं मुझे ऐसा करने को कहा था मा लेकिन बाबुजी वो तो उपर है कल रात वो उपर से नीची आई थी क्या क्या सबने मैं ही थी यार पर बोली मैं भर गई तो क्या हुआ मेरे बच्चो को बिना मा के रखोगे मा लादो मैंने आज तर तुम्हारी मा की कोई बात नहीं ताली तो ये कैसे टाल सकता हो मेरे बच्चो मैं बहुत जल्द तुम्हारी लिए एक मा लाने जा रहा हूँ कैंडल एक डिनर का वक्त होगे हमा जा रहा हूँ मा बच्च अब वो दिन दूर नहीं जब केलाशनाथ कोशयल्यांट के गले में वर्माला डालेगा और पीबी के साथ साथ अपने बेटों के लिए तीन थीन बहने भीन बिलाएगा मगर ये बात हकीकत में हो गई तो क्या होगा भाया, बाबोजी कितने लुच्छे निकले अरे लुच्छे, आवारा, लफंगे, पता नी क्या-क्या निकले यार अब तो उन्होंने विग पहना भी शुरू कर दिया जब क्योंने, तोपी पहने चाहिए टोपी? ये टोपी हमें बचाएगा कौन कौन टोपी? डॉक्टर ठोपी वाला मुझ खोलो अ, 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 अ ठोड़ी कमजोर पहीए अरे, डोट वरी, सब ठीक हो जाएगा पेशिंट का है अहा, कैलाशना डोटर साब, ये हमारे डाड नी है डाड ऊपर है डोक्टर आईए हमारे साथ नो, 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 मुझे पेशिंट के सिंटम्स पता है मैंने लाइक में ऐसे बहुत पागल देखे है लेकिं डोक्टर साब, बाबुजी जैसा कभी नहीं देखा होगा हाँ, डोक्टर, डाड की सरुष से जालत अटक गई है अटक गई है? अटक नहीं, डोक्टर प्लीज, डोक्टर, प्लीज हमारे पॉप को एक जिम्मेदार बाब बनाती ची दोंट वरी, दोंट वरी यह जुनियर टॉप्स तुमारे पॉप्स को एकडम ठीक कर देगा तुम लोग यही पे रहना है यह, क्या कर रहो, जीते रहो, जीते रहो डोक्टर साब, आपको यह बैक यह, इसकी ज़रोद नहीं है, तुम ही रख लो है यह, जी, अब अब जिन्दाबाद, जिन्दाबाद, आए मोहमथ, जिन्दाबाद लगता है पॉप को कोई नहीं सुदार सकता पापुजी, डएड, तुम लोग इतने सालों से तेना मा के अनाथ से, तो मेरा अनाथ बच्चों, बजल में तुम्हारे लिएक नई मा लेक राऊंगा मेरा सामने वाली खीडकी में एक चान सा टुगडा रहता है अरे बेबी टागी डवी, अए फिली, अफिल, अवाट यही फुर्रा भाईया, अंटी का मम्मी क्यानी क्यारा दाल दो अल्मा चुप, भाईया, राजू कहीं, सच तो नहीं कहना, तेरी तो मेरे सामने वाली खीडकी, एक चान सा टुगडा रहता है माम, मामी, मा रोको नहीं, टोको नहीं, मुझे जाने दो, जाने दो हाँ, आगो माजी कर, आज से, माजी, आउट, मैडम, इन, मैडम और आएंदा से, उचे टोको बत बैचली, बैचली दिमाग पर इतना जोर डालने का कोई फाइदा नहीं, कोई रास्ता नहीं निकलेगा रास्ता तो तब मिलता जब समस्ते इस दुनिया के होती ऐसे अजीब उगरी भात से, तो धर्ती बन नहीं होते हाँ उपर किसी ग्रह पर होते हैं तो पता नहीं ऐसा तेड़ा रिस्ता मैंने आज तक नहीं देखा दिमाग से पूछा तो खिली उड़ा भी कहता है ऐसा तो कोई इंसानी दिमाग सोच नहीं सकता कि हमारी ही प्रेमी का बाप, हमारी ही माग के साथ छी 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 बोलने में भी कितना अजीब लगता है राजी भाईया रंदिर भाईया याने की दुन्यावी तोर पर हम लोग भाइबेन हो गए वे ये बाद जरूरी जुबान पे लानी पाप है ऐसा मिठ सोचना लेकिन जिन्दगी के सारे त्योहर तो आप खतम हो गए एक ही रह गया है रक्षा बंधन आबे रक्षा बंधन नहीं बोल रक्षा भगवन टैड करना है तो करो मन की मुराद पूरी सब खुश मिचे तुम खुश उपर भगवान जी सारी लड़के को भेन बना दो चलेगा पर इन तीनों को छोड़के बख्ष दो इनकी मा को बाबुजी बख्ष दो ऐसे बुड़ाफे में लोग ताज महल में रुमांस करते हैं दो दिन में खंडर तो होई जाएगा वो डैड आप हमसे हमारा ताज महल न ले चाहें तो लाल किला रख लीजिए रंदिर भईया लाल क्या हरा निला पिला सारे के लिए रख लीजे बाबुजी लेकित हमारा ताज महल मक्षे निया हमसे अरी अर्या क्या इस घर में तो दुलहन बनके मुझे ही आना है अगर डैड ने आपको पसंद किया तो देख ले ना तुम्हारे पिताजी तो मुझे लट्टू हो पटुला है कहाँ बस सोड़ी सिदेड़ और माडम ऌप आनी वाले हैं आप अपने दिलों को छाम को ऑट्यों येवल और जांनी है बढ़ो वालो पुपर क्या कर रहा है नी ची क्यों नहीं हाए जी वो बालो वाली टोपी पहाँ डोपी बालो के टोपी मॉम तुमने कहा था ना कि तुम्हें जीवन साथी चाहिए हम चाट कर इतने सारी जीवन साथी लाए है तुम किसी भी एक को चुनो अगर माला डाओ दो बेबीस, I'm not dropperty, you know मैं dropperty नहीं हूँ जो मेरे लिए स्वैंबर रचाहिए मैं अपना वर याने लाइफ पाटनर खुद चुनोंगी बलकर चूर लिया है लाल, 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 आईए, आप कहा जा रहें आपे के लिए तो आए हैं सब लेडीज, ये है हमारे पॉप जिनके उम्र है, स्वीट सिक्स्टी I'm स्वीट फिफ्टी आप इन में से किसी एक को चुन सकते हैं पॉप क्यों, बबुजी, आप जीवन साथी के जरूर थी ना डैड, ये तो पहला बैच है, अगर इन में से कोई पसंदा हो, तो खला मिश्ट आर दे देंगे क्यलाशनात करोड़ पती के लिए, एक अधर्श पत्नी वो सबब करने की जरूरत नहीं है, पहले मैंने अरेंज्ड मैरिज की थी, लेखे, अब मैं लव मैरिज करूँगा, और लव मुझे हो चुका है के से, मेरी कोशु से, तेरा दे के रूप के मसताना, मेरा दिल हो गया, तेरा दीवाना क्यों इस ठरक़ी आदमी से हमें फसा रहते हैं जबकि पहले से कहीं फसा हो आई मालीक बगलवाले की तीनों मैं सब आई है आओ, मैरी पुट्रियहं हीलो, हाई, हाई, हाई… तुम दरवादे पर क्यों खड़ी हो अंदर आओ ना ये घर ये दिवारें ये सब कुछ ये सब कुछ तुम्हारा है अंकल हम आपकी बेटिये नहीं है तो होने वाली हो बेटी अंकल आपको मालुमा आप क्या कर रहे हैं शादी मगर एक खुलकार औरत थे अच्छा अंकल मॉम ने हमारे डैडी को जहर दे दिया था वह ओंगे इसी लायक वह आपको भी जहर दे के मा जालेगी वह जहर दे या तट्ल कर दे वह मंजूर है क्योंकि मैंने तो महबबत उसे किये मेरी बच्चियो मेरी बच्चियो पता है महबबत क्या होती है पता है महबबत एक चीडिया होती है जो फदक फदक कर दिल के दर्वाजे पदस्तक देती और पूछती है कि में आइ कामेह में तर दिल कर दर्वाद hyvä क्लता है और उसके अंदर गाप बैठ जाती एई कि क्वी तुम्हारी मां भी डिल के अंदर बैठ चुकी है अब उसको बहुरां नहीं निकलेगी में और कोषु मेरे दिल से बाह नहीं निकलेगी ओ मु फुदक चुकी है, मु फुदक चुकी है ये गाली गाली आंखे ये गए गएघाल चुपोजा खुंद मालिक मालिक कैलाषणाच जी के तीनो बेटे आपसे मिलने आए है तो उन्हें अंदर भेज़तीजी जी रोकर अच्छा मालिक कहलाशनाजी के बच्चों को पर्मीशन लेने की कब से आईए अंदर आईए याने आप तीनों इतने बड़ा आदमी हो गए हैं कि अंदर आने की खबर नोकर से बिजवाओ आए अरे तुम तीनों कब आए? अभी अभी तश्रीफ लाएं बेगम लेकिन इनके मुँ लटके हुए क्यो है? आपने कुछ कहा क्या? लीजी हमारी शामत आई है अंकल वो क्या है कि वो अच्छा याने फिर से आप गाड़ी ठुकवा के आए हैं में अंकल बात ऐसी है कि वो अंकल जी वो बात दरक लाए है वो क्या कर रहे हो? पुरी बात क्यों नहीं कहते है? अब क्या बता है अंटी जी? हमें तो हमें तो कहते हैं शर्म सी आ रही है अरे आप कह भी दीजे मिया इतने शर्मी ले तो आप पहले कभी न थे इकबाल अंकल हाँ बात बहुत सिरियस है हाँ हाँ हमारी डूपती यू कष्टी को आप ही पार लगा सकते हैं क्यों भाई? पहला आशनात ने तुम तीनों को अपनी जाइदात से बेदखल तो नहीं कर दिया वो नौबत भी आने वाली है अंकल वो नौबत आने से पहले तुम तीनों सुदर क्यों ने जाते हैं अंटी हम तो सुदरे हुए है लेकि डाट बिगड़ गए बिगड़ गए अंटी जी भजन कितन करने की उम्र में बाबुजी मोहबत के हसीन नगमे गार है वो भी एक शादी शुदा उम्रत के साथ अंकल वाली यांटी की साथ कामरहलालाकर गहने का रहे है वह तीन बेटियों वाली उम्मां हमारे पाप के साथ ठुंके पह ठुंका लगाकर गानागारे अरे नहीं अटी तो तुम मिया अपनी आखों का जाकर हिलाज करवाओ या इस तरह छुप छुप कर मेरी खुबसूरती का जायका ले रहे हो हैं जायका बड़े शर्म की बात है यार अच्छे खासे शरी गुद्धों की जमात में आने के बाद इस उमर में बगल वाली के साथ गुटर्गू कर रहे हैं गुटर्गू मैंने तो एक पालतू कबूतर मंघुआया मेरा प्यार भर खकतлад लेकर बगल में याने के बाम यार पर जाएगा कियांचियों किसे और अज फिर बान को ने जाए बामे यार पर किर कट द Otherwise रहा करे था पर पर फंक हो के लाशनात केलू, केलू, कौश अल्यार, कौशू, हट, तो तीन जवान बेटियों की अम्मा है, अपने उमर का लेहाज को कर, जरीना, असली महबत का रंग तो इस उमर में चड़ता है, कर, तु भी मेरी तरह महबत कर सकती, ने, हाँ, तुम एकबाल मिया, यहीं तो एक उमर है, महबत की चिलिया पकड़ने की, I see, I see, I see, I see, I feel about the police on a shirt, तुम्हारे दिमाघ और दिल के पुर्जे ढिले उनकी बिगढनेके स्रिप एक ही वज़ा है, सरपर पिता का साय नहीं है न, तो मैं उन्हें एक जिमीदार पिता का साया देकर उन लोगों को सुधार न चाहती हूँ, बस मुझे तो लगता है कि तुमारी बेटिया नहीं, तुम बिगढ रही हो, तुम बिगढ ही नहीं गये तुम्हारा और मेरा जिश्ता खत्म वाह कैलाशनात वाह 20 मिनिट में तुम्हें 20 साल पुरानी दोस्ती तोड़ दी प्यार का ऐसा भूत तुम्हारे सर पर सवार हुआ है कि मुझे तुम पर तरस आता है बहुत बड़ी गलती कर रहे हो तुम्हारे बच्चों की शादी की उमर है और तुम अपनी शादी के खाप देख रहे हो किन बच्चों की बात कर रहा है तुम्हारे सिवाए दुख दर्द और बेजनती के और कुछ नहीं दिया और मैंने उनसे क्या मांगा था जरा सी जिम्मेदारी का ऐसास बस और वो भी नहीं दे पाए मुझे इसलिए मुझे मेरा फर्ज याद दिलाने की बजाए अगर तुम उने समझाओ कि फर्ज किस चिडिया का नाम होता है तो ज्यादा बेतर रहेगा मैंने बहुत कोशिश की लेकिन मैं नाकाम याब रहा मुझे तो ऐसा लगता है कि अगर मैं बाद होता तो ज्यादा अच्छा होता प्रषण वह दूसे निगल रहा है क्या बात रहता है मैं डक्तर की बशल करें डक्तर की बसकी बात नहीं रहे तुझे वही बताएंगे जो मुझे बता चुके है सर, क्या, है, क्यलाइशनाथ, एक दूसरे को सब कुछ बताने का जो दफूर हमें बरसों निभाया है, वो काईम रख मेरे यार, तुझे मेरी खसम, क्या बता है डॉक्टर ने, हाँ? मौत की तारीक, ब्लड कैंसर है मुझे, ब्लड कैंसर? आखरी स्टेज पर, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा ही है, रुकम नामा उपर से आया है, बस, चार-पांच महीनों की बात है और, और फिर शो खत्म, बाप का रोल अभी पूरा नहीं हुआ और, और कंबक मौत भी चल्दबाज में, बदाने बच्चों को जिंदगी निभाने का सलीका सिखा भी पाऊंगा या, इकमाल अगर, अगर ये काम अधूरा रह गया तो, तो बहुत तकलीफ होगी, बहुत प्यलाशनत, बस एक आखरी उमीद पर जान अटकी हुई है, कि मेरा और कौशलया देवी का जो प्रेम का नाटक है, वो शायद उन्हें सही रास्ते पर लिया है, तो, नाटक? हाँ, तुझे क्या लगता है, एकवाल ये नाटक ही है, अपने बच्चों को सुधारने की आखरी कोशिश, मैं एक राचार बाप की तरह नहीं बना चाहता, एक काम्याब जिंदगी गुजारने के ब तो मौत जिंदगी को एक तोफ़ा लगती है, ये क्या लाच नाच छाती ठोक कर उपर वाले के दर्वाज में जाना चाहता है, तुझे क्या लगता है, मेरा ये, मेरे नाटक वाला आइडिया काम्याब होगा की नहीं, पता? जरूर हो गयार, बस अकवाल, एक आखरी वाद जरूर कर दे, उन्हें कभी कुछ मत बताना, क्योंकि मैंनी चाहता कि मुझ पर तरस खाकर उनमें कोई ऐसास जागे, अब एक ही दूआ मांग मेरे दोस्त, कि रतीजा निकले, मगर मेरी सास रुखने से पहले, हाँ, अगर आप लोग चाहते हैं कि वो दोनों शादी ना करें, तो आप लोगों को थोड़ी सी खुर्बानी देनी पड़ेगी, कैसी खुर्बानी, अपनी मौज मस्ती की, फिजूल खर्ची की, आवारा गर्दी की, तुम्हारा मतलब, ये लोग लाइक बन जाएगे तो, हम लोग तो लाइक बने के लिए तयार हैं, बलकि हम लोग तो हैं ही लाइक, ना लाइक पन पर तो वो दोनों तर आए, हाँ मगर ऐसा करने के लिए उन्हें किसने मशबूर किया, तुम लोगों ने, भरा पूरा घर होने के बावजूद कैलाशनात को अकेलापन क्यों तुम्हारी वज़े से, और इसी अकेलेपन को दूर करने के लिए उन्होंने कौशलया देवी का सहारा लिया, और कौशलया देवी ने उनकी तरफ दोस्ती का हाथ क्यों बराया, तुम तीनों की वज़े से, जवान बेटियों का सुख, अगर मा को ना मिले, तो ऐसे में बे अगर देश हलका करने के लिए, रिशी, रंधीर, राजीर तुम तीनों, कविता, कोमल, और कंचन तुम तीनों, क्या एक बार भी कोशिश करके, तुम वो सब नहीं कर सकते जो तुम्हारे माबाप तुम से चाहते हैं, क्या उनका इतना भी हक तुम लोग अदा नहीं कर सकत तो ठीक है, हम ये भी करके देख लीने, मगर उसके बाद भी, उसके बाद सब ठीक हो जाएगा रंधीर, पहले तुम लोग जाकर अपने माबाप को वो खुशी दो, जिसका उन्हें बरसों से इंतजार है, है, क्या बात है, क्या हो आपको, कुछ नहीं जरीना, कैल आशनात का ख्याल आए तो आखे बर आई, सब ठीक हो जाएगा, आपकी बात मान जाएगे वो कैल आशनात, सर मैं तुली बोल रहा हूँ, हाँ तुली बोलो, सर, आपके बेटोने तो कमाल करती है, क्या, आई, आई डोंट बिलीव इट, कोठारी एं संस की मिले, मेरे बेटों ने खरीद ली, जी सर, वो, रंधीर, रेशी और राजीव, मैं सच कह रहा हूँ, सर, आई डोंट बिलीव इट, जो का मैं इतने दिनों तक ने कर सका, उन्होंने, उन्होंने एक हफते में कर दिया, उ नहीं तुली, इतनी सारी खुशकबरियां मैं, फोन पर नहीं सुनना चाहता, सर, आप सेक्टरी आ रहे हैं, हाँ मैं आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, मैं ठीक है सर, मैं सबको बता देता हूँ, क्या सेक्टरी आ रहा हूँ, रोबत बताना, I want to give them a surprise, मैं उनको काम पर देखना चाहता हूँ, I don't tell them, okay sir, okay sir, okay sir. आई मान गए, आप की बातों का क्या असर पड़ा है कौशे लेर के बेटियों पर, आज जब मैं उनकी घर गई, तो क्या देखती हूँ, कंचन किचन में खाना पका रही है, कोमल घर की सफाई में मश्रूफ है, और कविता भजन गा रही है, यह सब आप ही के वज़े से, क्या बात है, आप इतनी गुमस्म क्यों है, जरीना, उपर वाला भी पता नहीं किस मूर में होता है, जब वो इंसानों की तखदीलें लिखता है, मतलब यह है, जरीना के, तलाशना पेशले 20 साल से, जिस खुशी की तलाश में था, आज जब वो खुशियां उसे मिल गई है तो खिसमत में उसकी सासों की किंती कम कर दी है, मैं कुछ समझी नहीं, साफ साब बता ही न, क्या हुआ है, जरीना, कलाशना तब ज्यादा दिन तक्ची नहीं पाएगा, क्या, जरीना, मगर क्यों, क्या हुआ है उने, वो बलड कैंसर, ने, वो भी आखरे स्टेज पर, ने, जी, जी, क्या है, जरीना, क्या है वो रहता है, जरीना, क्या है अक्यों, ही वो भी हागा? झाल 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 तुम लोगों ना अपने ममी के नाम चिठे लिग दिया ना? इसे वहाँ रख दो कुमल क्योंकि हम भी अपने पाप के लिए एक लेटर लिख कराएं चै ऐसे ममी डैडी तो किसी दुश्मन के भी नहीं होनी चाहिए मुझे तो डाड को डाड के तो इशर्माती है और मुझे मा को मा अरे एक बाल अंकल ने जैसा हम से कहा हमने वैसा किया मगर इन तोनों के सर से प्रेम का बुखार अभी तक नहीं उत्रा ऐसे मार बाबुजी से तो हर अलाद को रिष्टा तोर देना चाहिए अरे डैडी की जाइज अलाद होने से अच्छा है किसी की ना जाइज अलाद होते तो ज्यादा सुकी होते वाकि तुम लोग तो जाइज अलाद कहने की भी कबिल नहीं शरम नहीं आती अपके पिता के बारे में अनव शनव बक्त है और आपकी शरम कहां चलिए ममी बरदास्ट करने की वे एक हद होती है तो किस्ते हद पार की है तुम ने कहते हैं मा भगवान का रूप होती है मगर तुम ने भगवान की बनाई उस मा का मुझ काला कर गिया है और उसी भगवान ने पिता को भी बनाया है पिता जो धर्म होता है जिसे सबसे बड़े देवता का स्थान दिया गया है आज वही देवता, गुन्हाओं का देवता हो गया खवर्दार, खवर्दार चेक लवज भी अपने पीता के खिलाब बोला तो मैं कैसी मा हूँ, इसका गुन्हान मैं नहीं करना चाती हूँ मगर हाँ, एक जिम्हेदार मा ज़रूर हूँ और तुम लोग, सच कहते हो तुम लोग, तुम्हारी पीताजी सच मुच इंसान नहीं है देवता है वो, पता नहीं पिछले जनम में, कितने पुन के होंगे तुम तिनोंने, जो ऐसा बाप मिला है तुम्हें एक देवता समान आज़ाएं के लिए देवता होंगे, हमारे लिए हैवान है वो, और आप जैसी हैवान और शैतान की जोड़ी इस धर्ती पर दूसरी नहीं हो सकती, वाह, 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 देख रही हैं आप, क्या-क्या मिसाले देकर अपने बाप की शान में इदाफा कर रहे हैं आप लोग, सच मुच पापुजी, हम तिनों को बिजर समबलता दिखकर सुधर जाएंगे, पर हमारे सुधरने के बाद, दैड, और ये, ये मोहतरमा, गाडी में पतरी बहाँ में बैए डाल गाएं आँटी, राचीव ठीक कह रहा है, हमने, हमने आज ही, आज ही इन दोनों को कार में इकठे तो करशल ये अदेवी, आज हुआ गसम तो डालिए, ताके इन तीनों की आँखे खुल जाएं, इससे पहले के ये अपने बाप की और धज्जिया उड़ाएं, बता दीजिए कि इनके बाप पर क्या गुजर रही है, तो सुनो, तुम्हारे पीता जी की जिन्देगी, अब सिर्फ कुछ मेनों की मेहमान है, और कुछ मेनों की बाद, हम सब उन्हें रोकना भी चाहे, तो भी उन्हें रोकने ही पाएंगे, हम सब पो छोड़कर, हमेशा के लिए और चले जाएगे, क्या हुआ बापजी को? लाट कैंसर, क्या? लाट कैंसर? मगर? मगर पॉप ने हु उन्हें किसी को नहीं बताया, मुझे तक नहीं, क्यूंकि उन्हें मालुम था, अगर वो मुझे बता देते, तो मैं, मैं उनके साथ ये प्यार का नाटक कभी नहीं कर पाती, आ नाटक, तुम तीनों की आँखे खोलने के लिए, इन दोनों ने प्यार का नाटक खेला था, और आज जो तुमने जिन्नेदारी का ये ऐसास जागा है, वो सिर्फ इस नाटक की वज़े से, और, और जहां तक कि उपगारी की बात थी, मैं एक बिमार आत्मी को अपती बाव का साहरा दे रहे थी, और तुम लोग, सॉरी अँटी, अंकल, हम, हम लोग वाक्या में बहुत गिरे हुए लोग हैं, हम लोग उनके नाम इतनी खराब चिटी चोड़कर आये हैं, जिसे पढ़कर, उनके दिल को बहुत ठीस पहुंचीगे अंकल, बाईया, मैंने डाड़ी के पास ये चिटी ने पहुत नहीं दी, माँ उसे उटा लाया हूँ, अजू, तरिक्यों बड़ी बाच, एक धागे में पिरोज़कर, उनने हम सबको, एक प्यारी सी दुनिया दी है, ये, ये प्यारी सी दुनिया, मत, मत बरबात करना, मत बरबात करना, बगोण, बगोण, प्लीज बगोण, हमारे पापु गाल के मजशीओ, मजशीओ बगोण, प्लीज डैड पापुजी डैड आख लगए थे सब ठीक तो है ना हाँ डैड डैड ये फाइल देखिए हम लोग फॉरण कॉलाबरेशन में एक प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहे हैं पॉप पूरे धाई करोड का प्रोजेक्ट है पापुजी ये रेखिए हमारे फॉरण कॉलाबरेशन में से हमें सित्तूर पसंद का मुनफा हुआ है सेवन्टी पसंद येट्स फैंटास्टिक तुम लोगों ने तो कमाल कर दिया जड़ी जड़ा मेरा रिपोर्ट कार्ट भी तो देखिए मेरे नाच्ट लें हंड्रड में से हंड्रड उतने दो मेरे भी नहीं आये वज़ी तुम सब ने मिझे बहुत खुश कर दिया मेरी भूख जाके चलो चलो कर नाश्टा करते हैं बभुजी अराम से ढट अराम से अराम से का लफड़ा है रहे वहीं खलीफाँ का लफड़ा है जिनके बारे में आपको बताया था इन्हें बड़ा चपाया हुआ है का मस्ला है तुन तीनिन Κा पहलवान जी पहले तो उन तीनों के वापने हमारी होने वाले साथ के सास रोमान कनाटे किया अब उन लड़कों और हमारी लड़कियों के भाई बिनके इस्ते भी खतम हो गया खत्रा फिर हमारे जर्बे आ गया है अरे ओ भौके खत्रे का सलुसन तो हम निकालूंगा पहले ही बताओ तुम्रा पतलूम्मा हरा काज़त कितना है पहलवान जी हम अपनी सारी दौलत पहले ही महबबत के नाम पे लुटा चुके है तो क्या हमरी गर्द में जूला जूले आये हो मंडब बनवाने का पैसा नहीं खीसे में और खोपड़िया पर सहरा पहनेंगे भौके पहलवान जी आप हमानी शादी करवा दीजिए बहुत मालदर पाटी है वह तीन लड़किया ना बाप ना भाई एक बुड़ी मा है और उसका टिकिट तो कभी भी कर सकता है जो भी ज्यादात मिलेगी आधी आपकी आधी हम तीनों बाट लेंगे होके पड़ा नाप तोल के ताड़ा है छोकरियन को हम इन्वेस्ट करता हूं तुमरे साथ अरे गिलावर ब्याद की तैयारिया करो हम दुलनिया का डोली लेकर आतम कि बहुत कर लिया पूजा पाट अब हम तुम तीन देवियन को प्रिदेव वर्भान में देता हूं हमरा सामोहिक विवा का कारक्रम आज संपन्न होगा कि छोक्रियों को साथ फेरे का फेर समझा तो अच्छी तरह मंडप के इस गिर्च छट पटाई तो जोग देंगे इसी आग्मा वाँ लगता ये छोक्रिया हमरी पाट शाला का सबक सीख लिया है अरे दुलनिया को ले आओ देखो ना दुला लुग कितना व्याकूल हो रहा है थिआ था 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 थाथ जोड़ दो जोड़ आपने एाह! एाह! इयाğğ! एाह! पोड़े! izada हमसे बर्फ.... ृ रिख다면 रिख島 कर सक Matth ah हो generated वो प्याव्टा बडाल है वोपटाए वोपटाई हट्रूए मुब याल मुब याल अब लब बहानीग अब लब बहानीग अबसको में चर्थाप अब अदरी उन बच्चों की तो मा भी नहीं है भगवान एक्ती जल्द उनके सरसपी तक हसाया मत चिनो प्यानत मत बनाओ भगवान अपना फैसला बदल दो अपना फैसला बदल दो भगवान परबंदिकार तेरा हिसाब किताब तू जाने अगर उसे जाना पड़ा तो उसके साथ हमारी तमाम खुशियां चिले जाएंगी या ला उसकी जान बख्षते उसकी जान बख्षते तक्टर साब एड़ी तमाम टेस्टों के बाद नतीज़ा ये निकला है कि कैलाशना जी का अंत नजदीक आ गया है और आने वाला कोई भी दिन उनका आखरी दिन हो सकता है है आप कोनो तो उनकी मौथ की तारीख पकी करने वाले आए दिनदे अख्बारों मीं आपकी गल्तियों की खब्रें चबती रहती है ये मशीन ह्आ गलत है वो मशीन ह्आ गलत है यह भी तो सकता है, आपकी लाप अरवाई के वज़े से उनका ब्लड टेस्ट चेंज हो गया, वो ऐसे नहीं मर सकते हैं, वो ऐसे नहीं मर सकते हैं, काशिये सच होता है, भाया, यहामी सत्रा तारीक को, हम लोग बाबुजी का जनम दिन नहीं, नहीं जरूर मनाएंगे हम, हम स सत्रा ही तारीक होगी, कैलाशनाद के जनम दिन के तारीक, जिसे हम दुम्दाम से बनाएंगे, लेकिन, लेकिन अगर सार घर वापन से नहीं आए तो, तो ले, इतनी दो सिफारिश उपर वाला हमारी जरूर मनेगा, इतनी महलत तो उसे हमें देनी पड़ेगी, हम, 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 ह हापी बर्दे लियो अपाप जाई, हापी बर्दे टू यू, एए, कुछ दिन में हस्पिताल में क्या रात तुम लोगोंने अपना बापी बदल दिया, यह सब किसकी शान में हो रहा भई, तैडा भूल गए, आज 17 तारीक है, आपका जनम दिन, आज 17 तारीक है, हाँ, हम, वाल हमें पदा ही निशेला कि आज 17 तारीख है हॉस्पिटल में जिंदगी कितनी जल्दी कुज़र जाती है यानि कि हॉस्पिटल में हमने इतने दिनों की विजूल घर जी कर दी आज 17 तारीख हमें क्या है अब बाते बंद और कहला आशनात के बेटों ने अपने बाप के बीच में ये रोमैंस देखा वो और कुछ नहीं आप लोगों को पठ्री पर लाने के लिए एक बहुत बड़ा नाटक था अधे मैंने इतनी अच्छी एक्टिंग की और आप मेंसे किसी ने ताली भी नहीं बजाई ये भी बता दिया इन्हें राज का खूब छलकाया चाम तुमने हैं हम राज फर इन काले वालों से चुटकारा मिला एक बहुत बड़ा बोज़ उत्रा और नाटर ख़त्म लेकिन परदा किरने से पहले आप सब के लिए एक सूचना मेरी घर हाजरी में मेरी सारी सिम्मेदारियों का चार्ज होगा पशलय देवी के पास सलाव, मशुराद, टांट खाना इन सब चीजों के लिए आप इनके पास जा सकते हैं ये क्या चनम दिन पर ये तोफा में खरूल नहीं बोले क्या चाहिए मेरी तीनों बेटियों का हाथ मेरी तीनों बेटों के लिए यानि कि दोनों घरों की बीच की दिवार तूटनी चाहिए बोलो मंस, बोलो मंस ये तोफा आपने लिया है ये दिया है ये तो नहीं कह सकता कि मेरी उमर तुम्हे लग जाए बाबुजी, बाबुजी आप मुदर चलिया पहलाशनात साथ-साथ पूरे करते ही नेता बनने का शौक पाल दिया खड़े-खड़े भाशन दे रहे हूँ चलो, चलो चलो कर वास्टोफे पर बैढ़ जाए बैठी रहाए बैढ़ जाए अच्छा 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 परिखने मेरे साथ साल पूरे होने में अभी तकरिवन 6 दिन बच्छे है कबरा मत इससे जावे जहने नहीं दूँगा लिगे यह आइडिया भी तुम्हारा नहीं होगा मेरे दोस्त लगता है लगता है अपना वक्त आगया अगा भी अच्छा यह जा आगा देख दूट बार कोई हान में जा रहा है तुरह देखना तुरह देखना कौनसी कौनसी गारी लेकर आया है क्वोई नहीं आया आप कही नहीं जा रहे जानने तो पढ़ेगा विखा उपरवाला बॉस सार सार पहले निसी नौकरी पर भेजा था ट्रांसफर ट्रांसफर बैक टू ट्रांसफर बैक टू हैड आफिस तुम लोगों के तुम लोगों के चेह इतने मायूस क्यों है मुझे मुझे तुम्हारी ये शकल पसंद नहीं तुम्हारा वो पुराना रूप मुझे अच्छा रखता है वो शोर शराबा वो शरारत तबले पर आज मेरा साथ दे रहे है कैलाश खाँ साब अदाब ये वही चंडाल है जो पिछले वीस परसों से न मुझे जीने दे रहा है और नहीं मरने दे रहा है अपने पाप को चंडाल कहता है हाई डाइड आए मैं जो तुम जैसे नमूनों को पैदा किया राजीव कवाण डाइड कवाण डाइड क्या कवाण क्या कवाण एक बानों मरना नहीं चाहता पर जिन्दा रहने की खोई तरकीब कोई आइडीया कोई नहीं आ सकता उस उपर के जहांसे किसी को इजाज़त ने इस घर में कुछ देगी यहाँ जह चलम दिन मनाए जा रहा है मेरे ड़का कोई नहीं आ सकता मैं देखता हूँ कौन आकर हमारे इस चेशन को रोकने कोशिश करता है मैं उसकी सारी कोशिशे मिल्दाख रख दूँगा को यह अगर आवारे इस कुशी को चीदे कोशिश तो करें मैं उसे पाबुजी देड़ हमें छोड़ कर गए हुए आज आपको साथ अजार पांचसो तुली छबश दिन साथ अजार पांचसो चबश दिन शे गंटे पच्छीस मिरिट और पांच सेकंड हुए हैं शे सेकंड शाट आप तुली मैं रोज इसी तरह आपके सामने अपना दुखड़ा अपना दुखड़ा सुनाने के लिए खड़ा हो जाता हूँ डैड कहने को तो चार-चार बेटों का बाप हूँ लेकिन फकर करने लाएक एक भी नहीं है चौथा अभी छोटा है इसलिए ठीक ठाक है लेकिन बड़ा होते वो भी अपने भाईयों की तरह खैर आपसे दो गड़ी बात कर लेता हूँ तो मन कोई शांती मिलती है God bless you I'm sorry God bless your soul